अलोफ़ों जागन आम्पेर्ज दील का रिव्यू करने वाला है यह बाइट का फॉन पुट है इसमें हालोजन हेडलाइट है और लेडी लाइट्स में हालोजन बल्प का है इसमें लेडी पार्किन लाइट्स यूज़ किया गया है यह जील का बाइटिंग साइड में और इस बाइक में डिजिटल स्पीडर में डेल यूज़ किया गया है इसमें स्पीड, किलोमेटर्स और राइडिंग मोड का रीडिंग दिखा जाता है इसमें टू राइडिंग मोड है एक लोव स्पीड और एक हाई स्पीड और हम अब यह low speed में कितना speed चलता है चप करेंगे यह low speed में maximum 32-35 speed तक जा सकता है और अब high speed में चप करेंगे यह high speed में easily 60 speed तक जा सकता है और इसमें दो साइड्स होरन स्विच दिया गया है और ये बॉटल फोल्डर और लोडिंग हुट और ये चार्जिंग चार्जिंग सॉकेट है इसको कवर भी दिया गया है जो रेनी सीजन में प्रोटेक्ट करेगा चार्जिंग होते समय ये ताउजन मोट का मोटर यूज किया गया है इसमें अब सीट के अंडर स्टोरेज इसली एक चार्जर को स्टोर किया जा सकता है और ये बाइक का एंसे की स्विच इसमें रिमोबल लिखियम आयान बाटरी यूज किया गया है इसका वेट मेरली टेन केजिस है इसमें लाइसेंस और रिजिस्ट्रेशन का जरुरत है इसमें 10 इंच स्टील वील्स यूज किया गया है और टेल्सको की शॉप अबजाबर्स यूज किया गया है और इसका ग्राउंड क्लियरंच 155 एंएम है इसका अंडर प्रैस 85,000 रुपीज है त्छ्सक्का अप्सक्राइब और लेगए उवस्क्राइब भीज़ गया है